बिहार में भ्रष्टाचारी ड्रग इंस्पेक्चर का पर्दाफाश ड्रग इंस्पेक्चर के पास से बरामद हुआ नोटों का जखीरा करोणपती निकला बिहार का ड्रग इंस्पेक्चर नगदी गिन्ने में छूटे अधिकारियों के पसीने बिहार में भ्रश्ट अधिकारियों के खिलाफ विजिलेंस ब्यूरो की कारवाई लगातार जारी है इसे बेच आय से अधिक संपत्ती मामले में सर्विलांस इंवेस्टिगेशन ब्यूरो ने वीते दिन ड्रग इंस्पेक्टर जीतेंद्र कुमार के पटना और गया सहित चाह ठीकानों पर छापे मारी की चापे मारी के दौरान ड्रग इंस्पेक्टर जितीन्र कुमार के यहां कुबेर का खजाना निकला है यहां से लोटों से भरे कई बैद, कई जमीन के काखजाद, सोने चांदी के भरपूर जेवरा, चार लगजरी कार समेट कई एहम दस्तावेज बरामत किये गए है जाच के दौरान ड्रग इंस्पेक्टर के आवास पर बोरे, दीवान पलंग और काल्चन में छिपा कर रखी गई बड़ी मात्रा में नगदी बरामत हुई है इनके घर में मौझूद आधा दर्जन से ज्यादा गोद्रेज की अलमारियों को खोला गया तो इन में बड़े बड़े झोलो में 500 और 2000 के नोटों की गड़िया मिली सभी जोलों में रखे नोटों को निकालकर जब गिनने का सिलसिला शुरू हुआ तो निगरानी ब्यूरों के करमी परिशान हो गए दो हजार और पांच सो रुपए के इन नोटों को गिनने के लिए पहले करेंसी रीडर मशीन मगाई गई मगर गिनती पूरी होने से पहले ही मशीन ने दम तोड़ दिया मदद के लिए दो बैंक कर्मियों को बुलाना पड़ा आधी राग तक नोटों के बंडल गिने जाते रहे वही सर्विलांस टीम को ड्रग इंस्पेक्टर की आवाज से चार फोर वीलर भी मिले हैं जिसकी जार्ज की जा रही है छापे मारी की कारवाई अभी भी जारी है इससे माना जा रहा है कि बरामत की और भी ज्यादा हो सकती है जानकारी के मताबिक पटना में जिस्पी S के महुआर और गया में जिस्पी खुर्शीद आलम छापे मारी का नेत्रित्व कर रहे हैं फिलहाल जब्त किये गए दस्तावेजों का आखलन किया जा रहा है आरोप है कि ड्रग इंस्पेक्टर जितेंद्र कुमार ने सरकारी नौकरी करते हुए जंकर भ्रष्टाचार किया है इनके खिलाफ लगातार शिकायते की जा रही थी जितेंद्र पर लगी आरोपों की राज्य सरकार ने जाज करवाई जाज सही पाये जाने के बाद से निगराने विभाग ने इनके खिलाफ कारवाई की और शनिवार को एक साथ चार ठीकानों पर छापे मारी की है फिलहाल ड्रग इंस्पेक्टर के और भी आवासों पर छापे मारी जारी है लेकिन जिस तरह से अभी तन नोटों का जखीरा बरामत हुआ है उससे तो यही कयात लगाये जा रहे हैं कि अभी भरष्टा चार की और भी जड़े खुलनी बाकी है इस खबर में फिलहाल इतना ही देश और प्रदेश की बाकी तबाम बड़ी खबरों के लिए सब्सक्राइब करें इंडिया पबलिक खबर के यूट्यूब चानल को और बैर आइकन दबाएं ताकि चानल से जुड़ी किसी भी लेटिस्ट अपडेट से आप चूपना जाएं